पहला वाला सुनिए कि तोरा आटा के लोई अहिराने टोई, और इसके बाद दूसरा वाला सुनिए कि चमर टोली वाली माल सुपर हिट लागेलू। अब ये दो गाने ऐसे गाने हैं जिसके कारण सिवान में पूरा का पूरा माहौल बिगड़ा हुआ है, पूरा का पूरा वहां पर हंगामा मचा हुआ है। और आरोप लगा रही हैं महिलाएं आकर कह रही हैं कि हम लोगों ने जब रोका, हम लोगों ने कहा कि आप लोग गाना मत बजाइए, तब अहिर टोली के लोग हम लोगों के घर में घुसकर मारने लगे, खेत में पटक कर मारने लगे और लड़कियों तक को नहीं छोड़ा गया। पूरा का पूरा मामला सिवान का है। कई सारे वहां पर लोकल जो मीडिया चैनल है उन्होंने जाकर इसको कवर किया है और उसके बाद से पूरी की पूरी जानकारी अब निकलकर सामने आ रही है। और सबसे बड़ा सवाल भी यही उठता है कि आखिरकार चमरटोली वाली माल सुपरहिट लागे ले, ऐसा गाना गाकर कोई गायक क्यों जेल के बाहर रहता है, क्यों नहीं पकड़ा जाता? अहिरान अहिरान के माल चाहे तार आटा के लोई अहिरान टोई, आप अपने मन से सोचिए कि चाहे किसी भी जाति का गाना हो, अगर कोई कहे कि तार आटा के लोई राजपूते टोई, चाहे भूमिहारे टोई, और अहिर टोली में ले जाकर ये गाना बजाए, तब वहां पर विवाद होगा। और इसी प्रकार से हुआ है। पूरी खबर हम आपको आगे बताएंगे, जहां पर विवाद इस कदर हुआ है कि कई लोगों का सर फट चुका है और प्रशासन अब भी मौन है। तो सवाल उठता है कि जब कोई बड़ा विवाद हो जाएगा, जब कोई बड़ी घटना हो जाएगी, तब आखिरकार जिम्मेदार कौन होगा? बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं Janta Junction.
मैं पिंटू कुमार रैपिडो कैप्टन हूं और आज ये रैपिडो कैप्टन से जुड़कर मैं काफ़ी अच्छा, बेहतर और अच्छा काम कर रहा हूं। इससे जुड़ने से बहुत सारे फायदे हो जाते हैं, जिसमें कमाई आज हमारी अर्निंग नौ सौ इकसठ रुपया है और प्लस चार सौ रुपया इंसेंटिव है। हेल्थ इंश्योरेंस और रैपिडो कंपनी के तरफ से बीच बीच में काफ़ी सारे ऑफर भी आते रहते हैं, जिसका लाभ हमेशा आप उठा सकते हैं। इससे जुड़ने के लिए सबसे आसान और बेहतर तरीका यही है, प्ले स्टोर में जाइए, रैपिडो कैप्टन डाउनलोड कीजिए और आरसी और डीएल उसमें जमा करके अप्लाई कर दीजिए और आप इससे जुड़कर अच्छी कमाई कर सकते हैं।
सबसे पहले हम वीडियो एकदम शुरुआत से शुरू करते हैं, समझाते हैं कि पूरा मामला क्या है। बताया जा रहा है, जो महिलाएं कह रही हैं उनके अनुसार बगल के टोली के लड़के डीजे लेकर, गाना लेकर बजाते हुए उनके गांव में पहुंचते हैं। अब उस गांव में दुसाध रहते हैं, हरिजन रहते हैं। अब उस गांव में आकर वे गाना बजाते हैं कि तहार आटा के लोई अहिराने टोई। इसी गाने को बार बार बजाया जाता है। इसके बाद एक और गाना बजाया जाता है कि चमर टोली वाली माल सुपर हिट लागेलू। अब इस गाने पर वहां की लड़कियों को, महिलाओं को आपत्ति होती है। वहां पर जो लड़के होते हैं उनको भी आपत्ति होती है। वहां पर लड़कियां, महिलाएं और वहां के जो पुरुष होते हैं वो जाकर कहते हैं कि गाना अपने टोला में जाकर बजाओ, हमारे गांव में आकर के तुम ये गाना मत बजाओ कि तार आटा के लोई अहिराने टोई, चाहे चमर टोली के माल सुपर हिट लागेलू, हमारे गांव में ये गाना नहीं बजेगा।
इसके बाद जो महिलाएं कह रही हैं उनके अनुसार वहां पर लड़ाई होती है। लड़ाई होती है का मतलब कि जो लड़के होते हैं वो वहां पर लोगों को मारने लगते हैं। वहां पर खेत दिखाकर महिलाएं कह रही हैं कि इसी खेत में हमको पीट पीट कर इतना मारा गया कि किसी का सर फट गया, किसी का दुपट्टा खींच लिया गया। यह सब कुछ सिवान के रसौरा पंचायत का मामला है। हो सकता है इससे जुड़ा हुआ वीडियो आपने देखा भी हो, क्योंकि वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है। और अब बस इसी चीज को आप समझिए कि छपरा के मुबारकपुर में क्या हुआ। सोशल मीडिया के जरिए धीरे धीरे खबर फैलती है, वहां पर माहौल बिगड़ता है। अब मान लीजिए कि सिवान के रसौरा में महिलाएं कह रही हैं कि अहिर लोग का इतना चलती है कि हम लोग अपना गांव छोड़कर चले जाएंगे, अहिर लोग हम लोग को रहने ही नहीं दे रहे हैं। धीरे धीरे ये वीडियो बहुत वायरल हो रहा है, कई लाख लोग देख चुके हैं। और अब जब ये वीडियो धीरे धीरे वायरल होगा, महिलाएं कह रही हैं कि प्रशासन कुछ कर ही नहीं रही, पुलिस कुछ कर ही नहीं रही, मुखिया उनके हैं, वार्ड सदस्य उनके हैं, जिला पंचायत सदस्य उनके हैं, तो हमारा कौन सुनेगा। तो इसके बाद वहां पर कैसी स्थिति उत्पन्न होगी, मतलब किसी प्रकार से माहौल बिगड़ता है। अब भोजपुरी के गानों पर आइए। कोई गायक अगर गाना गाता है कि चमरटोली के माल सुपर हिट लागेलू, तो आखिरकार वो गायक बचा कैसे रहता है, कैसे उसके ऊपर कार्रवाई नहीं होती, यह अपने आप में बड़ा सवाल है। मान लीजिए कि अगर कोई ऐसा गा रहा है तो कल को खड़ा होकर के कोई भूमिहार टोली के ऊपर गाएगा, कोई कल को खड़ा होकर के राजपूत टोली के ऊपर गाएगा, कोई अहिर टोली के ऊपर गाएगा, और फिर उसके बाद सोचिए कि स्थिति क्या होगी। कोई भूमिहारों के गांव में जाकर बजाएगा कि आटा के लोई अहिरान टोई, तो कोई जो भूमिहार होगा वो अहिर टोली में जाकर गाना बजाएगा कि तार आटा के लोई भूमिहार टोई। और धीरे धीरे समाज में किस प्रकार से गानों के चलते जो आप कह सकते हैं कि वैमनस्यता की स्थिति है वो बढ़ती जा रही है। रसौरा पंचायत का पूरा का पूरा मामला है, सिवान का पूरा का पूरा मामला है जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जहां पर महिलाएं आकर कह रही हैं कि हम दुसाध हैं, हरिजन हैं। वो कहती हैं कि तो अब हम लोग गांव में नहीं रह सकते हैं क्योंकि अहिर लोगों का इतना चलती है कि अब हमको रहने नहीं दिया जा रहा है। वो कहती हैं कि बस गाना बजाने के लिए हमने मना किया, गाना बजाने के लिए हमने रोका कि हमारे गांव में आकर के आप लोग ऐसा गाना मत बजाइए, तब उन लोगों ने खेत में पटक पटक कर मारा है। बाकी हम उम्मीद करते हैं कि प्रशासन वहां पर जाएगी, जो दोषी हैं उनको पकड़ेंगे, वो पकड़ाएंगे, क्योंकि 10 से 15 लोग वहां पर होंगे जिन लोगों ने यह सब कुछ किया, मान लेते हैं 30 लोग होंगे, लेकिन उनके कारण जब वीडियो वायरल हो रहा है, जब वहां की महिलाएं बता रही हैं, तब पूरे बिहार में यादव और दूसरे जात को लेकर के एक प्रकार से टेंशन वाली स्थिति बन रही है, जैसा कि छपरा के मुबारकपुर में हुआ है। बाकी अब आपकी प्रतिक्रिया क्या है लिख करके बताइएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में आकर के आप अपने राज्य के मुख्यमंत्री को, उप मुख्यमंत्री को, मंत्री को टैग कीजिएगा, कहिएगा कि इन सब पर रोक लगाने की जरूरत है, इन सब पर तत्काल रोक लगाई जाए।
बाकी आगे जो भी अपडेट, जो भी नई जानकारी आएगी, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। आप Janta Junction के साथ बने रहिए। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।